जय हिंद दोस्तों, हाल ही में EMRS का TGT और अन्य नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है। EMRS क्या है तो आपको बता दें कि एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल जो स्कूल होते हैं इसमें ये वैकेंसीज आई हुई हैं। इसमें TGT और नॉन टीचिंग स्टाफ दोनों के लिए है। तो इस वीडियो में दोस्तों हम इससे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण पहलू होंगे, जैसे कि क्या इसका क्राइटेरिया है, कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, इसकी फॉर्म की डेट कब से कब तक की है, इसके अलावा इसमें फ़ीस की चार्जेस क्या है और इसका सिलेबस क्या है, इन सभी की हम चर्चा करने जा रहे हैं। वीडियो के अंत तक आप बने रहिएगा, आपको सारी जानकारी यहाँ पर मिलने वाली है। तो चलिए ठीक है, बिना समय गंवाए हम इसमें प्रारंभ करें। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर बता दें कि जो इसकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है वो है 6329, 6329 पद हैं। TGT के जो पद है वो 5660 है, यानी सबसे ज़्यादा पोस्ट है यहाँ पर TGT की ही है। फिर आगे हम बात करते हैं नॉन टीचिंग स्टाफ में, तो हॉस्टल वार्डन मेल 335, ठीक है, और 334 यहाँ पर है फीमेल की। फिर इसके बाद यदि हम बात करें दोस्तों तो जो देखिए जो टीचिंग स्टाफ है यदि उसके लिए हम बात करें या नॉन टीचिंग दोनों के लिए, तो यहाँ जो एज का क्राइटेरिया है वो 35 वर्ष है। आप 35 से कम उम्र के हैं आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अधिक इसमें जो भी एज रिलैक्सेशन है यदि वो आप देखना चाहते हैं तो इसका जो नोटिफिकेशन है वो आप इसकी साइट से या हमारे Telegram channel Mishra academy Jabalpur से आप डाउनलोड कर सकते हैं। फिर इसके बाद आगे बात की जाए कि आपका यहाँ पर नॉन टीचिंग जो पोस्ट है, ठीक है, उसके लिए क्या क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या एलिजिबिलिटी रखी गई है, तो यहाँ महत्वपूर्ण है bachelor degree in any related subject, ठीक है, आपका बैचलर डिग्री होना चाहिए। और इसके अलावा C TET pass, B Ed exam pass, B Ed भी होना चाहिए। और जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो सी टेट, यदि आपका सी टेट क्वालिफाइड नहीं है, सी टी ई टी, तो आप इसे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। नॉन टीचिंग स्टाफ की यदि बात की जाए तो इसमें सिर्फ और सिर्फ आपकी बैचलर डिग्री होना चाहिए, आपके पास बैचलर डिग्री है आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नॉन टीचिंग पोस्टों की यदि हम बात करें दोस्तों तो आप उसमें आपके सामने यहाँ पर चार्ट है, आप उसमें देख सकते हैं कि किस कैटेगरी के लिए यहाँ पर कितने पद हैं। इसके बाद बात की जाए यहाँ पर कि कितनी फ़ीस लगने वाली है, कितना इसका फॉर्म का है, तो आप पाएंगे TGT के लिए पंद्रह सौ रुपये और हॉस्टल वार्डन के लिए एक हज़ार रुपये। यहाँ पर जो महत्वपूर्ण बिंदु है दोस्तों वो ये है कि जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए फीस है, ना कि एससी एसटी, उनके लिए यह निःशुल्क है, चाहे TGT की हो या चाहे आपका नॉन टीचिंग स्टाफ यानी कि हॉस्टल वार्डन के लिए हो। फिर इसके बाद हम बात करते हैं एग्जाम को लेकर के कि एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है। तो आपके सामने एक चार्ट है जिसमें आप देख पा रहे हैं कि आपका जो 120 मार्क्स है और 30 मार्क्स यानी कि 150 क्वेश्चन रहने वाले हैं, 150 मार्क्स रहने वाले हैं, जिसमें से जो लास्ट में आपके 30 दिए हुए हैं, जो सबसे लास्ट में है, उसमें आप पाएंगे कि यहाँ सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज टेस्ट है जो क्वालिफाइंग है, 40% लाना आवश्यक है। आप यदि 40% उसमें नहीं ला पा रहे हैं, 30 नंबर का 40% यदि आप नहीं ला पा रहे हैं, और लैंग्वेज टेस्ट का मतलब है इसमें हिंदी और इंग्लिश रहने वाली है और इसके अलावा एक रीजनल लैंग्वेज रहने वाली है, 30 क्वेश्चन आपके रहने वाले हैं। और अगर आप इतने मार्क्स नहीं लाते हैं तो आपका 120 मार्क्स में 120 लाना भी किसी काम का नहीं है। बात की जाए 120 की, तो इसमें जो आपके सामने है part A, part B, part C, part D, part E.
और ये जो महत्वपूर्ण है ये आपका टीजीटी के लिए है, जो भी ये चार्ट है, ठीक है। इसमें आप पाएंगे कि आपके 10 10 10 क्वेश्चन रहने वाले हैं शुरू के चार पोर्शन में, और इसके बाद लास्ट में आपका 80 मार्क्स का रहने वाला है। इसे आप डिटेल में पढ़िए इसके नोटिफिकेशन में। फिर हम बात करते हैं नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए, यानी कि हॉस्टल वार्डन के लिए जो एग्जाम का आपका ये पैटर्न है, उसमें भी आप पाएंगे कि सबसे लास्ट में इन्होंने थर्टी मार्क्स का थर्टी मार्क्स का इन्होंने लैंग्वेज रखा हुआ है। आपके सामने ये चार्ट है। आपके टोटल जो यहाँ क्वेश्चन रहने वाले हैं वो वन ट्वेंटी रहने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें आप देख लीजिए। इसके बाद बात करते हैं कि क्या इसमें माइनस मार्किंग रहने वाली है, तो हाँ, इसमें 0.25 की माइनस मार्किंग रहने वाली है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, यह जो आपका एग्जाम है ये ओ एम आर सीट पर होगा, यानी कि ऑफलाइन होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपके जितने महत्वपूर्ण बिंदु थे EMRS के फॉर्म को लेकर के वो कंप्लीट होते हैं। सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है टीजीटी। टीजीटी में आप ध्यान रखिएगा कि सीटेट आवश्यक है, ना कि बीएड और सिर्फ आप बैचलर डिग्री के आधार पर इसे भरें। अगर आपका बैचलर डिग्री है, आप हॉस्टल वार्डन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप उसे भी कर सकते हैं। चलिए ठीक है, आज आपसे विदा लेते हैं। मुलाकात जल्द ऐसे ही किसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।